आज आप लोगों को बताएंगे अकरकरा के बारे में और यहाँ के मुख्य संबंधित रोगों के बारे में। तो चलते हैं, जिसको दांत में अधिक मात्रा में दर्द हो वह क्या करे, इस अकरकरा कर के पुष्प को आप तोड़ लीजिए और जिस जगह दांत में दर्द हो उस जगह पर दबाने से मुंह मुख के दांतों का निवारण करता है। यह पूर्ण रूप से आजमाई गई परीक्षित प्रयोग है, मेरा द्वारा भी है। और मुख की शुद्धि होती है और मुख को शुद्ध करने वाली होती है। इसके साथ इनके जड़, पुष्प और हल्का कपूर लेकर के सेंधा नमक मिला करके मंजन करना करने से दांत के समस्त प्रकार के विकारों में लाभ होता है। दांत के कीड़े मर जाते हैं। यह इनमें क्षमता है, दांत का दर्द भी ठीक होता है। मुख दुर्गंध में अकरकरा, माजू फल, नागर मोथा, भुनी हुई फिटकरी, काली मिर्च, सेंधा नमक, इनको बराबर पीस करके मंजन बना लीजिए और हर रोज़ दांतों पर, मसूड़ों पर मलने से आपके जितने भी मुख के दुर्गंध है, दांत के रोग है, तमाम रोग उनको भी निवारण करता है। और इनके प्रयोग करने जैसे कि दा, दांत में या सूजन आ गया हो अगर मसूड़े में और कीड़ा लग गया हो तो इसको कूट पीस करके इनके जो पुष्प है उनको दांतों के सामने दबाने से कीड़ा मरकर बाहर आ जाता है। और इनके जड़ है, फूल है और हल्दी लीजिए, सेंधा नमक ले करके सरसों तेल में मिला करके मंजन करने से दांत के समस्त रोगों को मिटता है। मसूड़ों का सूजन आना, रक्त आना, मुख के दुर्गंध है, यह पूर्ण रूप से एक प्रकार के दिव्य प्रयोग है जो बता रहा हूँ, सत्य प्रयोग है दांतों के बारे में। और इनकी जड़ को चबाने से भी या काढ़ा का कुल्ला करने से, गंडूस करने से दांत के कीड़े, दांत दर्द आदि जितने भी वात प्रकोप से हुआ रोग हो दांतों में, उसको भी निवारण करता है। और जिसको सायटिका हो गया हो, गृध्रसी बोलते हैं, तो इसके जड़ को अखरोट के तेल में मिला करके मालिश करने से सायटिका जो होती है, गृध्रसी होती है, उसका भी निवारण करता है। और इसके साथ हम कुछ और औषधि जैसे श्वास रोगी है, हमारी भाई या बहन है जो श्वास रोग से पीड़ित है, वह क्या कीजिएगा, अकरकरा का चूर्ण को चूर्ण करके उस कपड़े से छान लीजिए और इसको सूंघने मात्र से श्वास रोग में लाभ होता है। यह एक अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है। इसके साथ आप इसका बुखार में भी प्रयोग कर सकते हो। इसकी जड़ का चूर्ण जैतून तेल में मिला करके शरीर में मालिश करने से बुखार उतर जाता है, चाहे वो कितने दिनों का बुखार हो। और लकवा में भी इसको अनंत मूल के, छोटी अनंत मूल होती है, उसके साथ में अकरकरा का क्वाथ बनाकर पिलाने से मुंह में जो लकवा होता है, मुंह का जो लकवा है, उसका निवारण करता है। तो आप इस तरह से लकवा आदि का प्रयोग दांतों के रोगों में इस अकरकरा का प्रयोग कीजिए और स्वस्थ लाभ पाइए। भाई दूज की हार्दिक शुभकामनाएं।